28 अगस्त 1961 को जन्मे Deepak Tijori भारतीय फिल्म उद्योग की एक प्रमुख हस्ती हैं। उन्होंने bollywood और Gujarati cinema में अभिनेता और निर्देशक दोनों के रूप में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। Tijori को कई उल्लेखनीय फिल्मों में उनकी सम्मोहक सहायक भूमिकाओं के लिए व्यापक रूप से पहचाना जाता है, जिनमें Aashiqui 1990, Khiladi 1992, Jo Jeeta Wohi Sikandar 1992, Kabhi Haan Kabhi Naa 1994, Ghulam 1998 और Baadshah 1999। इसके अतिरिक्त उन्होंने एक अभिनेता के रूप में अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हुए Pehla Nasha 1993 में मुख्य भूमिका निभाई। फिल्म निर्माण की दुनिया में Tijori का प्रवेश उनके निर्देशन की पहली फिल्म उफ से शुरू हुआ। 2003 एक ऐसी फिल्म जो पुरुष strippers की दिलचस्प दुनिया पर प्रकाश डालती है। उनकी निर्देशन यात्रा बाद की परियोजनाओं के साथ जारी रही, जिनमें Fareb 2005, Khamoshh... Khauff Ki Raat 2005, Tom, Dick और हैरी 2006 और Fox 2009 शामिल हैं। इन फिल्मों के माध्यम से उन्होंने विविध शैलियों और कथाओं का पता लगाने की अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया और एक ऐसे निर्देशक के रूप में ख्याति अर्जित की जो अज्ञात क्षेत्र में जाने से नहीं डरता। टेलीविजन के क्षेत्र में Tijori की उल्लेखनीय उपलब्धियों में से एक थ्रिलर एट दस Fareb का निर्माण था, जो एक टीवी मिनी सीरीज थी जिसने व्यापक प्रशंसा प्राप्त की। इस मनोरंजक श्रृंखला ने 2001 में सर्वश्रेष्ठ मिनी सीरीज के लिए प्रतिष्ठित भारतीय टेलीविजन अकादमी पुरस्कार जीता, जिससे मनोरंजन उद्योग में एक बहुमुखी प्रतिभा के रूप में Tijori की स्थिति मजबूत हुई। अपनी निर्देशन यात्रा में Tijori ने एक फिल्म निर्माता के रूप में प्रयोग करना और विकसित करना जारी रखा। 2016 में रिलीज हुई दो लफ्जों की कहानी उनके हालिया कार्यों में से एक है। फिल्म ने मानवीय भावनाओं और रिश्तों की जटिलताओं को सुलझाने की उनकी क्षमता को प्रदर्शित किया, एक निर्देशक के रूप में उनकी स्थिति की पुष्टि की जो रोमांचकारी कथाओं और हार्दिक नाटकों दोनों को कुशलता से संभाल सकता है। bollywood और Gujarati cinema में Deepak Tijori का करियर दशकों तक चला, जिसने इंडस्ट्री पर एक अमिट छाप छोड़ी। एक अभिनेता और निर्देशक के रूप में उनके योगदान ने सिनेमाई परिदृश्य को समृद्ध किया है और उनके काम को दर्शकों और आलोचकों द्वारा समान रूप से मनाया जाता है।